इस tutorial में हम ये इंटरेस्टिंग सम सॉल्व करेंगे। It says a village having a population of 4000, तो नंबर ऑफ पीपल जो हैं वो किसी एक गांव में कितने हैं? 4000, ठीक है, इतनी पॉपुलेशन है। Requires 150 litres of water per head per day. तो एक दिन में, वन डे, एक दिन के अंदर एक बंदा जो है, एक पर्सन, ठीक है, वन पर्सन, उसको कितना पानी चाहिए होता है? 150 लीटर्स। एक दिन में एक बंदा 150 लीटर्स पानी कंज्यूम करता है, ठीक है। It has a tank measuring 20 metre by 15 metre by 6 metre. तो गांव में एक टैंक है 20 बाय 15 बाय 6 मीटर्स का, ठीक है, जिसके अंदर बेसिकली उन्होंने पानी सेव करके रखा हुआ है। For how many days will the water of this tank last? तो कहता है कि कितने दिनों तक ये पानी चलेगा इस गांव के लोगों के लिए। देखो सीधी सी बात है कि सबसे पहले तो आप ये निकालो कि एक दिन में 4000 लोग कितना पानी कंज्यूम करते हैं, ठीक है। एक दिन में 4000 लोग कितना पानी कंज्यूम करते हैं टोटल, ठीक है, कितने लीटर्स। उसके बाद इसके अंदर टोटल कितने लीटर्स आ सकता है, तो जितना इसके अंदर आ सकता है, जितना लीटर्स पानी इस टैंक के अंदर आ सकता है, उसको आप एक दिन की कंजम्पशन से डिवाइड कर दो। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, मैं अभी बताता हूँ। देखो सबसे पहले हमें ये निकालना है कि एक दिन में 4000 लोग कितना पानी कंज्यूम करते हैं, ठीक है। अब एक दिन में एक बंदा कितना कंज्यूम करता है? 150 लीटर्स। तो एक ही दिन में 4000 लोग जो हैं वो कितना कंज्यूम करेंगे? अगर एक ने 150 किया है तो 4000 कितना करेंगे? 150 इंटू 4000, ठीक है। हर कोई 150 150 150 कंज्यूम करेगा तो 4000 इंटू 150 हो गया। तो यानी कि टोटल कंजम्पशन कितनी होगी उनकी, टोटल कितना पानी यूज़ करेंगे वो एक दिन में? 6 0 then 1 2 3 4 1 2 3 4, इतने लीटर्स पानी वो यूज़ करेंगे एक दिन के अंदर, ठीक है, ओके। अब हम क्या करते हैं, हम इस टैंक की कैपेसिटी निकालते हैं। कैपेसिटी मतलब कि कितना पानी इसके अंदर आ सकता है, उसकी वॉल्यूम निकाल लेते हैं, ठीक है। सो कैपेसिटी ऑफ टैंक वो कितनी हो जाएगी, वो बेसिकली इसके अंदर की volume L into B into H, तो वो हो जाएगी मेरे पास, L है 20, ब्रेड्थ गिवन है मुझे 6 और हाइट है 15, तो इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो ये आ जाएगा 15 into six is 19 into two is 180 और एक ज़ीरो और इतने मीटर क्यूब। अब हमारे पास अगर कोई भी एक कंटेनर हो जिसके सारे एजेस वन मीटर के हो, यानी कि ये क्यूब है, one metre height, one metre length और वन मीटर ब्रेड्थ, तो one metre, one metre, one metre, तो इसका वॉल्यूम कितना आ जाएगा, one into one into one, यानी कि वन मीटर क्यूब। तो इतने बॉक्स में, इतने कंटेनर में, वन मीटर क्यूब में हम लोग one thousand litres of water save कर सकते हैं। ये स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। तो वन मीटर क्यूब का मतलब होता है वन थाउजेंड लीटर्स, ठीक है। तो अब मैं इसको भी पहले लीटर्स में कन्वर्ट कर लेता हूँ। क्यों? क्योंकि ये फिगर ऑलरेडी मेरे पास लीटर्स में है, ठीक है, तो इसलिए मुझे इसको भी लीटर्स में कन्वर्ट करना होगा, या फिर दूसरी तरफ मैं इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लूँ। मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए या तो इसको थाउजेंड से डिवाइड कर दो, या फिर इसको आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके इसको लीटर्स बना दो, ठीक है। तो लेट्स डू वन थिंग, मैं इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो this is equal to eighteen hundred into one thousand which is equal to one eight one two three four five, इतने लीटर्स इसकी कैपेसिटी है, ठीक है। तो मैंने मीटर क्यूब को लीटर्स में कन्वर्ट कर लिया। अब, अब हमें ये पता है कि ये पूरा गांव एक दिन में इतना लीटर पानी कंज्यूम करता है और टोटल पानी जो हमारे पास अवेलेबल है वो है इतने लीटर्स। तो इसको अगर मैं इससे डिवाइड कर दूं तो मुझे टोटल नंबर ऑफ डेज मिल जाएंगे, यानी कि नंबर ऑफ डेज मेरे कितने हो जाएंगे, टोटल वाटर जितना है मेरे पास one eight zero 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 zero, इसको मैं six zero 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 से डिवाइड करूं तो ये फाइव जीरोस के साथ फाइव जीरोस कट गई, सिक्स इंटू थ्री इज एटीन, तो इसका मतलब थ्री डेज का पानी अवेलेबल है मेरे पास इस टैंक में, जिसको ये पूरा गांव यूज़ कर सकता है only for three days. So that's it from this video. Keep watching Mathemafia.